हिंदू समाज की एक बहुत बड़ी और महत्वपूर्ण संस्थान है, वो है यहाँ के मंदिर। भारत में हिंदू समाज जीवन का केंद्र ये मंदिर रहे हैं। हम अच्छे से जानते हैं, विदेशी आक्रामकों ने इसी संस्था पर सर्वाधिक अत्याचार किए। आज स्थिति बदल गई है, परंतु अब हमको अपने भीतर भी देखकर सोचना होगा। जो मंदिर आक्रांताओं ने तोड़े वो तो अलग बात है, कितने ही मंदिर हैं जो हमारे समाज के ही लोग चलाते हैं, परंतु फिर भी वो विवादों में है। उनकी जो संसाधन है, जो संपत्ति है, वो समाज के काम में लगती नहीं। उसका नेतृत्व वो हिंदू जागरण की इस बेला में सक्रिय हो जाए, क्या इसकी चिंता हम सबने नहीं करना चाहिए? वहां के काम करने वाले लोग, वो निरंतर नया खून उसमें आए, नई चेतना उसमें आए। ये मंदिर किसी परिवार के नहीं होते, ये मंदिर समाज के होते हैं। सामाजिक चेतना को, हिंदू भाव को जागृत करने के लिए संवाहक बनने का काम इन्हीं मंदिरों को करना है। क्या वो स्वास्थ्य की दिशा में काम नहीं कर सकते? करते भी हैं। बहुत बड़ी संख्या में हिंदुस्तान में बड़े-बड़े अस्पताल, सबसे अच्छा कार्डियक सेंटर वो भी मंदिर से चलता है, सबसे अच्छा शंकरन नेत्रालय वो भी मंदिरों के माध्यम से चलता है। अम्मा जी ने 2300 बिस्तर का बहुत बड़ा अस्पताल ये मंदिरों और धार्मिक ट्रस्टों के माध्यम से चलता है। क्या हमारे यहाँ भी, हमारे यहाँ के मंदिरों की ट्रस्ट अस्पताल चलाने के बारे में सोच सकती है? और अस्पताल चलाना बहुत कठिन है, कोई बात नहीं। क्या हम अपने आसपास के चार गरीब लोगों का हेल्थ इंश्योरेंस करा सकते हैं? अब वो भी नहीं करा सकते तो अपने आसपास रहने वाले बस्ती के गरीब आदमी यदि वो बीमार पड़ा है तो उसके लिए पूजा तो कर सकते हैं, और उसके लिए उस पूजा का प्रसाद उसके घर में पहुंचा सकते हैं। मंदिर का पुजारी उस संस्कार के लिए बच्चों को हनुमान चालीसा सिखा सकता है क्या? गीता पाठ करा सकता है क्या? ये मंदिर इसके केंद्र बनने चाहिए। आज कितने मंदिर हैं जहां घर वापसी, कोई हमारा भाई वो वापस अपने पूर्वजों के धर्म पे आना चाहता है तो क्या उस योग्य संस्कार मंदिरों में होते हैं? क्या भूखे को खाना मिलता है? आज मिल रहा है। आज बड़े प्रमाण में विशेष तिथियों त्योहारों पे और हमारे मंदिर लंगर करते हैं। मुंगेली में, छत्तीसगढ़ में पूरे समय खाना मिले ऐसे मंदिर एक दो तीन, धीरे धीरे इनका प्रवाह बढ़ रहा है। ये दिख रहा है, परंतु इस दृष्टि को बढ़ाना होगा।
सर्वस्पर्शी होना पड़ेगा, जैसे मैंने कहा, उस मंदिर के आसपास का जो समाज रहता है, वो चाहे कोई भी जाति समाज हो, यदि उसको अपने समाज के गुरु के बारे में कोई कार्यक्रम करना हो, उसके समाज में कोई मंगल उत्सव होना है, तो क्या वो सहज रूप से सोच सकता है कि मुझे मंदिर में जाके ये काम करना चाहिए, मेरे लिए सुविधा होगी? वीर सावरकर जी ने पतित पावन मंदिर का निर्माण किया था। ऐसे ही सबके लिए हृदय खोलने वाले ऐसे मंदिर संस्थान को जागृत करने का काम, इसके लिए हमको अब सन्नद्ध होना हो, होगा। ये नवयुग की बेला जिसे हम कह रहे हैं, उसमें इन संस्थानों को जागृत होना पड़ेगा।